Welcome बच्चों, हम सॉल्व कर रहे हैं राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा के कुछ प्रश्नों को। आज हम सॉल्व करेंगे मानसिक योग्यता परीक्षण के कुछ प्रश्नों को। चलिए फटाफट से सॉल्व करते हैं। जो हमारा पहला है वो वेन डायग्राम से संबंधित है, तो चलिए हम सीधे प्रश्नों पे आते हैं। कुत्ते, पालतू, बिल्ली। तो देखिए पालतू में कुछ पालतू जानवर कुत्ते होंगे और कुछ पालतू जानवर बिल्ली होंगी। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी। तो इकतीस का हो जाएगा हमारा बी। नेक्स्ट कह रहा है बैगन मांस सब्जियां, बैगन मांस सब्जियां। तो देखिए सब्जी के अंदर आ जाएगा बैगन और मांस हो जाएगा अलग, तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा डी। कौन सा हो जाएगा? डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा देखते हैं। नेक्स्ट है बहुभुजी, चतुर्भुज और समचतुर्भुज। तो देखिए बहुभुज के अंदर आएगा आपका बच्चों चतुर्भुज और चतुर्भुज के अंदर आएगा समचतुर्भुज। तो ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। तो थर्टी थ्री के लिए हमारा कौन सा हो जाएगा? ए। चलिए नेक्स्ट कह रहा है भारत, दिल्ली राज्य और मध्य प्रदेश। तो भारत के अंदर दिल्ली राज्य भी है और मध्य प्रदेश भी एक राज्य है, तो यानी इसके लिए हमारा हो जाएगा सी, चौंतीस का हो जाएगा सी। नेक्स्ट कह रहा है केला, फल, आलू। तो देखिए फल के अंदर आता है केला और आलू हो जाएगा अलग, तो इसका हमारा कौन सा हो जाएगा? पैंतीस का हो जाएगा डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर देखिए हमें चित्र दिया हुआ है, ठीक है, और इसके बाद हमसे यहाँ पे प्रश्न पूछा है। देखिए देखिए आयत हमारा किसको दर्शा रहा है बच्चों? आयत का हो जा रहा है हमारा पुरुष। उसके बाद गोला हमारा दर्शा रहा है शहरी, त्रिभुज दर्शा रहा है शिक्षित, और वर्ग हमारा दर्शा रहा है किसको? जनसेवक को। किसको? जनसेवक को। अब चलिए हम प्रश्नों को हल करते हैं। देखिए हमारा पहला प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से शिक्षित पुरुष हैं जो शहरी नहीं है? शिक्षित हैं परंतु शहरी नहीं है। तो यहाँ पे हमारा शिक्षित को कौन दर्शा रहा था बच्चों? शिक्षित को त्रिभुज दर्शा रहा था, पुरुष को ये दर्शा रहा था और शहरी को गोला। तो कौन से शिक्षित पुरुष हैं जो शहरी नहीं? तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ग्यारह। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ग्यारह। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से शिक्षित पुरुष शहरी क्षेत्र की उत्पत्ति हैं? मतलब कौन से शिक्षित पुरुष हैं जो शहरी हैं? ठीक है, तो शिक्षित पुरुष हैं जो शहरी भी हैं, यानी तीनों में हैं। तो ऐसा हमारा कौन सा है? देखिए ये है शिक्षित, ये है पुरुष और ये है शहरी। तो शिक्षित पुरुष और शहरी तीनों में कौन है? ये चार वाला है। कौन है? चार वाला। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा फोर। राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? राइट आंसर हो जाएगा फोर। नेक्स्ट कह रहा है कि इनमें से कौन अशिक्षित और शहरी पुरुष भी हैं? अशिक्षित है मतलब शिक्षित में नहीं है, शहरी और पुरुष हैं। तो देखते हैं हम फिर से, देखिए ये है हमारा, एक सेकेंड, ये है हमारा शिक्षित, ये है पुरुष और ये है शहरी। इस बार हमसे पूछ रहा है कि शहरी और पुरुष तो है लेकिन शिक्षित नहीं है। तो शहरी और पुरुष हैं लेकिन शिक्षित नहीं है। तो देखेंगे हम यहाँ पे बारह नंबर आ रहा है, तो हमारा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीसरे वाले प्रश्न का हो जाएगा बारह। नेक्स्ट हमसे पूछ रहा है कौन से जनसेवक हैं परंतु ना तो पुरुष हैं ना स्त्री और अशिक्षित भी है। मतलब कौन है जो केवल जनसेवक वाले कॉलम में है। तो जनसेवक वाले कॉलम देखिए हमारा है वर्ग वाला, जनसेवक वाला ये था, तो इसमें केवल अकेला कौन है, सात। तो इसका तो बहुत ईजी था, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका हमारा हो जाएगा सेवन। चलिए आगे के प्रश्नों पे चलते हैं। आगे का प्रश्न हमसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से ए और बी में जैसा संबंध है वैसा ही संबंध सी का नीचे दिए गए विकल्पों में से है, तो हमें ढूंढना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो है, आप ध्यान देंगे कि यहाँ पे कितने खाने हैं, देखिए ध्यान से, तो एक दो तीन चार पाँच इधर है, एक दो तीन चार पाँच इधर है, और यहाँ पे इधर भी तीन है और इधर भी तीन है, यानी दो दो खाने घट गए हैं हमारे, दो इधर से और दो इधर से। तो ऐसे ही हमारे इधर से पाँच है, इधर से पाँच है, तो आप इधर से तीन कर दीजिए और इधर से भी तीन कर दीजिए। तो ऐसा कौन है, ऐसा हमारा ऑप्शन बी है, यही राइट आंसर हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में देखिए, नेक्स्ट में हमसे कह रहा है कि अब ध्यान देंगे जब आप बच्चों कि यहाँ पे क्या हुआ है कि ऐसे था, इसको उल्टा करेंगे तो ऐसे बन जाएगा, तो ये ऐसे है तो इसको उल्टा करेंगे तो क्या बन जाएगा, इस तरह का एक बॉक्स बन जाएगा। तो हमारा राइट आंसर कौन हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि देखिए यहाँ पे त्रिभुज था, त्रिभुज से इन्होंने क्या कर दिया, चतुर्भुज बना दिया, ठीक। तो दो त्रिभुज है तो दो चतुर्भुज बना दीजिए इस तरह से, सेम ऐसा। तो ऐसा किसमें है, ऑप्शन डी में, तो हम ऑप्शन डी को टिक करेंगे बच्चों। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए इसमें क्या है, ऐसी आकृति थी हमारी, पंचभुज के जैसी आकृति थी बच्चों, और उसके अंदर इन्होंने फिर ऊपर वाली आकृति फिर से बना दी। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी है आकृति है, तो इसके अंदर भी आप ऐसी आकृति बना दीजिए, तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में कह रहा है कि इधर इधर वाले कलर थे, फिर इनको इधर वाले में कलर कर दिया और ऐसे ऐसे लाइन कर दिया। तो इसमें भी देखिए ऐसे ऐसे लाइन है, तो अब अगले में हमारा जो है इधर ये वाला कॉलम और ये वाला कॉलम कलर हो जाएगा और लाइन ऐसे ऐसे हो जाएगी। तो ऐसा हमारा कौन है, ऐसा हमारा ऑप्शन डी वाला है, तो हमारा डी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में क्या हुआ है, देखिए इसमें भी तीन रेखा है, इसमें भी तीन रेखा है, इसमें भी तीन रेखा है, जबकि इसमें चार रेखा है, तो ये हमारा अलग हो जाएगा। अब यहाँ से बच्चों हमको वो चित्र ढूंढने हैं जो बाकियों से अलग है। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए इसमें हमारा कौन सा अलग है, इसमें देखिए इसमें भी दो लाइन है, इसमें भी दो लाइन है, इसमें भी दो लाइन है, जबकि इसमें एक लाइन है, तो ऑप्शन बी हमारा अलग हो जाएगा। पूछ रहा है इसमें कितने चौकोर है, तो इसकी ट्रिक है बच्चों एक दो तीन चार, आप नंबरिंग कर दीजिए और सबका वर्ग कर दीजिए। तो एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ और चार का वर्ग सोलह। तो हम सबको जोड़ देंगे तो आ जाएगा तीस। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीस। राइट आंसर क्या होना चाहिए बच्चों, तीस। ठीक है, और यहाँ पे सत्ताईस दिया तो सबसे अधिक जो दिया आप उसको टिक लगा देंगे, हालांकि इसका आंसर होना चाहिए तीस। तो यहाँ पे बच्चों हमारे कुछ मानसिक योग्यताओं के प्रश्न खत्म होते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।